नमस्कार स्वागत है आप सभी का JJN नीज में और मैं हूँ आपके साथ निधिविष्ट उत्राकंड सरकार ने कावड यात्रा पर रोक लगा दी थी जिसके बाद कावडिया उत्राखड में साधारन कपडों में गुसने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उनकी ये कोशिश नाकाम्याब रही आपको बता दें कि सोमवार को 240 कावडिया हरिदवार में गंगा का पानी लेने के लिए साधारन कपडों में गुसने की कोशिश कर रहे थे जैसे ही इसकी खबर उच अधिकारियों तक पहुँची तो तुरंथ इस पर एक्शन लेते हुए सभी कावडियों को वापिस भेजने के लिए सरकार ने 28 स्पेशल बसेज और 8 रेलवे ट्रेंज का प्रबंध किया रेलवे सुप्रिटेंडेंडंट मनोज कत्याल ने कहा कावडियों ने इस बार गेरुए रंके कपडों को ना अपना कर साधारन कपडों में हरिद्वार में घुसने की कोशिश की जिस वजह से उन्हें पहचान पाना मुश्किल हो गया था उन्होंने बताया कि अब आइडेंटिफिकेशन के लिए सभी यात्रियों की RTPCR रिपोर्ट और एड्रेस चेक किये जा रही है इसी के चलते सोमवार 240 कावडियों को पहचान पाया और उन्हें वापिस भीजा गया रेलवे अधिकारियों ने बताये कि कावड यात्रियों पे रोक लगाने की जागरुकता फैलाने के लिए स्टेशन्स में एनाउंस्मेंट और फैंफलेट्स बाटे जा रही हैं इसी के साथ उन्होंने ये भी बताये कि राजस्तान और गुजराच से हरिद्वार में डुपकी लगाने के लिए आए दो लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए जिनने कोविट केर फैसिलिटी हॉस्पिटल में भीजा गया है तो फिलाल आज की इस खबर में बस इतना ही बने रही है जेजन नीउस के साथ नमशकार